तो दोस्तो आज 17 जुलाई 2022 कल 18 जुलाई मंडे से एक नया ट्रेडिंग विग स्टार्ट होने जा रहा है जैसे कि लास ट्रेडिंग विग पर हमने देखा था मार्केट के अंदर बहुती ज़ादा वल्यूटिलिटी हमें देखने को मिला तो दोस्तो ऐसे सिच्चेशन पे बहुत सारे शेर लगादार गिरावट भी देखने को मिला दोस्तो आज इस वीडियो में आपको रिकमेंड करूंगा 5 ऐसे फणनामेंडल स्ट्रॉंग मल्टी बैगर शिर जिसके अंदर आपको बाई करने से सिम्पल बचना चाहिए अब देखे, sell करना ना करना वो आप क्यों पड़ है, बट यहाँ पर मैं आपको recommend करूँगा, buy गल्थ से मत करना, क्योंकि ये सारे 5 share के अंदर आगे गिरावट होने का बहुत जादा chance है, और ये मैं आपको full proof भी कर दूँगा, अब चले, बिना 30C time waste के, मैं आपको एक एक कर के नाम दिखाता हूँ, तो सबसे पहला share हमारे list में है, ITC Limited, अब ITC Limited क्यों, ध्यान से सुनना, ITC Limited का share दोस्तों, last एक मैने पे बहुत जादा चल चुका है, अगर आप देखो के दोस्तों, ITC Limited का जो returns का profile, आपको long term में कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलागा, आप द इस बात दोस्तों, जो रशिया और यूक्रेन वार की बज़ए से जो ग्लोबल मार्केट में food crisis हमें देखने को मिला है, तो इसका पूरा-पूरा फायदा यहाँ पे FMC sector के अंदर देखने को मिला, जिस बास से हमने देखा कुछ बड़े companies उसके अंदर ITC भी शामिल है, जो लास्ट कुछ समय से लगातार तेजी देखने को मिला, अब यह जो लेबल ख़रा है ITC का, यह बहुती ज़ादा important resistance points है, ऐसा मैं क्यूं बोलना हूँ तो देखे, फ़र पीछे आ जाईए लगबख 2-3 साल पहले, जब ITC Limited का share 2019 में, देखे, 300 रुपए का आसपास ट्रेट कर तब देखे, इस पर्टिकुलर लेबल यानि 300 रुपए का आसपास बहुत बार कोशिश किया था, share उपर की तरब जाने के लिए, unfortunately वहाँ पे बार-बार resistance फेस किया, और share के अंदर ultimately गिरावट देखने को मिला, तो यह जो लेबल है 300 रुपए का, लगबख 4-5 साल से share यहा 66 के आसपास, यानि strong zone पे पहुँच चुका है, अगर एक-दो दिन और इसके अंदर तेजी हुआ, तो definitely यहाँ पे गिरावट होने का चांस है, और अगर आप देखोगे दोस्तों लास्ट कुस दिन का जो ट्रेडिंग पैटन है, तो यहाँ पे देखे, बहुत strong resistance फेस देखे, यहाँ पे एक गिरावट होने का बहुत जादा चांस है, इसके पहले भी दोस्तों हमने देखा था, अदानी ग्रूप के यह सारे शेयर करने जब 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 तेजी होता है, उसके बाद देखे, जब गिरावट होता है, वो काफी dip तक जाता है, जैसे कि लास्ट टेम पे हमने देखा था, अल्मूस्ट 2800 तक शेयर पहुंच गया था यहाँ पे में के माइने पे, एप्रिल में के माइने था, उसके बाद देखे, जब गिरावट होता, कहा तक गया, 2000 तक शेयर पहुंच गया था, फिर देखे, 2000 से शेयर फिर से रिकावर करते हैं, 3000 पे पहुंच चुका है, अर्मूस्ट एक से देर मैने के भीतर, और उसी के साथ-साथ आप अगर ध्यान से दोखे के, इसका जो आड़े सा इंडेक्स आज की रेट पर निकल कर रहा है, 76 पॉइंट सम्तिंग, यानि अल्यड़ी यह शेयर दोस्तो, ओवर बॉर्ड जोन पे इंट्री ले चुका है, तो जिस वैसे यहाँ पे मैं आपको strongly recommend कर रहा आदानी, transmissions के, जितना हो सके, दूरी बना के रखिये, क्योंकि यह शेयर कभी भी correction हो सकता है, जो कि last day भी हमने देखा था, देखे, 3000 का level यहाँ पर रहा था, 3000 की उपर जाने में, तो definitely यहाँ पे strong resistance point बना हुआ है, जो कि इसके पहले हमने देखा था, यहाँ पे लगा था, जिस वाजे से यहाँ पे आगे गिरावट होने का एक बहुत ज़्यादा चांस है, अब भी हम बात करेंगे 30 शेयर, तो देखे, 30 शेयर last day, almost आधब से 1% का आसपस हमें recovery देखने को मिला 24 से रुपई का आसपस शेयर पहुँच चुका, अगर आप देखो के last 1 मेने पे यह दोस्तों काफी धमाग है था, रिटन दिया, जहाँ पे मार्केट लगातार गिर रहा था, 15% से लेके 16% का रिटन लास्ट एक मैने के अंदर यह शेयर भी दे चुका है, इवन 6 मैने के अगर आप देखो के रिटन एकदम बॉटम से लेके टॉप तक आप देख सकतो, यह श टाइब की शेयर में, मतलब अदानी इंटरफरेस के अंदर, जब जब गिरावाट हुआ था, यह गिरावाट काफी डेप तक जाता है, देखें, लास्ट टाइम 24 सो तक पहुँचा था, उसके बाद देखें, 2000 पे पहुँच चुका था, उसके भी पहले अगर हम बात करें तो देखें, यहां पर आपको पता चल जाएगा, देखें, लास्ट एक साल पे, जब जब शेयर के अंदर गिरावाट होता है, दोस्तों, काफी अच्छा सा गिरावाट होता है, नेक्स्ट अगर हम बात करें, यहां पर अधानी इंटरफरेस का जो चार्ट पैटन है, यहा अगर हम बात करें, इस पर्टिकुलर शेयर से भी मैं आपको रेकमेंड करूंगा, जितना हो सेगे, दूरी बना के रखें, देखें, नौड आउट यह सारे कमपणी अच्छे कमपणी है, बट आज की डेट पर जो सुच्छेयर के अंदर, उसके उपर बेस करके मैं आपको आज-पास, तो यहाँ पर आप बहुत लोग यहाँ पर समझे होंगे, कि मैं कौन सी शेयर की मैं बात कर रहा हूँ, जी हाँ, आपने सही पकरा, अदानी ग्रूप से और एक शांदर कमपणी, अदानी टोटल गैस लिमिटेड, यह शेयर अगर आप देखोगे, लास्ट एक अहाँ निकल गया, 6 मेने की बात करें, तो देखें, शेयर के अंदर एक दम इसके पहले भी कड़िवन 26 तक पहुँच चुके था, उसके बाद देखें, जब करेक्शन हुआ, यह 2000 का लेवल भी ब्रेक क्या था, यानि काफी डिप तक यह करेक्शन हुआ था, उसके बाद ह अब बात करें, इसके पहले, रेकॉर्ड आप चाहे तो देख सकतो, अदानी टोटल गैस लिमिटेट के अंदर जब जब गिरावट हुआ है, काफी डेप तक यह गिरावट देखने को मिला, तो यह टोटल चार शेर हो गया, अब और एक शेर में आपको रेकुबेंड करू हमारी लिस्ट में लास्ट और फाइनल शेर है दोस्तो, हिंदुस्तान यूनिलिवर लिमिटेड, अब बहुत लोग चौंगे होंगे, कि सर आपने तो बार बार रेकुमेंड किया था, जी हाँ, मैं जब किया था, उस टेम पे शेर बहुत नीचे लेबल बता, आज अगर हम बात करें दोस्तो, लास्ट एक मैने पे हिंदुस्तान यूनिलिवर जैसे इतने बड़े कंपणी 17% का रिटन दिया है, और उसके साथ साथ अगर आप ध्यान से देखोगे, ये कोई fast return देने वाला शेर नहीं है, क्योंकि size कंपणी का बहुत जादा है, पास साल पे दिकी से 121% का रिटन दिया, इवन अगर मैक्सिमम रिटन भी देखोगे दोस्तो, जब से लिस्ट आप से लिगा आज तक, नौड़ बढ़िया रिटन दिया, कंपणी डिविरेन के मामल में भी काफी शांदार है, काफी अच्छी डिविरेन देता है, बट उसके साथ साथ थोड़ वाड जोन पर पहुंच चुका है, तो ये टोटल पांच शेर मैं आपको रेकमेंड करूंगा, जिसके अंदर आपको अभी फिलाल बाई नहीं करना चाहिए, देखे, सिंपल सी बात ही है, मैं आपको सेल करने की रेकमेंड नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ पर से आपको मैं बो जितना हो सके, अभी थोड़ा से दूरी बना के रखे, जब शेर करेक्शन होगा, उसके बाद दोस्तों जब शेर के अंदर स्टेबल आपको देखने को मिलेगा, डिफिनेटली आप आप इन्वेस्ट कर सकतो, बट हाँ, मेरा परसोनल मैं आपको रेकमेंड करूंगा, कि द और इंदुसान इन लिवर, यह दोना ही शेर, दोस्तों बहुती बैधरिन कंपणी अपने सेक्टर का, तो डिफिनेटली जब शेर किरेगा, तब यह आपको बाइक कर सकतो, वीडियो अच्छे लगे तो फ्लीस टानलों को सब्सक्राइब जरू करना, वीडियो को लाइक कर के जरूए नकरज करना, मिलते नेक्स वीडियो पर, तब तक के लिए टेक क्या बाबाई, जय हैं